Hello friends, welcome back to on your YouTube channel the blogger with computer skills. तो आज हम बात करने वाले हैं ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। तो वीडियो पूरा देखिएगा शुरू से एंड तक, और आपने मेरे YouTube channel the blogger with computer skills को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं ऑपरेटिंग सिस्टम की। तो ऑपरेटिंग सिस्टम का हम यूज़ मोबाइल फ़ोन से लेके कंप्यूटर, लैपटॉप सभी दूर करते हैं। तो पहले हम बात कर लेते हैं हमारे कंप्यूटर की। तो जो हमारा कंप्यूटर रहता है वो तो बाइनरी लैंग्वेज समझता है। बाइनरी लैंग्वेज क्या होती है? ज़ीरो और वन, ये तो हम सबको पता ही है। तो अब बात आती है कि हमारा कंप्यूटर तो बाइनरी लैंग्वेज समझता है, तो हम उसमें कुछ भी इनपुट वगैरह करते हैं, वो तो हिंदी इंग्लिश ऐसी ही लैंग्वेज में करते हैं। तो उस लैंग्वेज को हमारा कंप्यूटर कैसे समझता है? तो उस लैंग्वेज को हमारा कंप्यूटर जो रहता है वो ऑपरेटिंग सिस्टम की ही मदद से समझता है, जो कि हम कुछ भी डाटा को इनपुट करते हैं हिंदी इंग्लिश जैसी लैंग्वेज में कंप्यूटर को, तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो रहता है वो उसे कन्वर्ट कर कर बाइनरी में कंप्यूटर को समझाता है। तथा जब कंप्यूटर से हमें कोई भी आउटपुट देता है तो कंप्यूटर भी उस आउटपुट को बाइनरी लैंग्वेज में ही निकालेगा। तो जो ऑपरेटिंग सिस्टम रहता है उसी आउटपुट को हमें हमारी हिंदी इंग्लिश जो भी लैंग्वेज में रहती है उसमें वह कन्वर्ट करके हमें बताता है।
तो फ्रेंड्स, हम आ गए हमारे कंप्यूटर की स्क्रीन पर, जहाँ पर आपको मैं अच्छे से एक्सप्लेन कर दूँगा कि ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम कि ऑपरेटिंग सिस्टम हमारा क्या होता है। तो चलिए, तो ऑपरेटिंग सिस्टम, तो ऑपरेटिंग सिस्टम जो रहता है इसको हम एक तरह का सिस्टम सॉफ्टवेयर भी कहते हैं और इसको हम ओएस के नाम से भी जानते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और असल में ये जो हमारा सिस्टम सॉफ्टवेयर रहता है प्रोग्राम्स का सेट रहता है, जिसमें हम अनगिनत निर्देश, जब आप कंप्यूटर को कोई भी काम देते हैं तो वो इन्हीं निर्देशों के सहायता से उसको पूरा करता है। और आपको मैं बताना चाहूँगा कि ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर का मेन सॉफ्टवेयर होता है। जो हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम रहता है वो हमारे कंप्यूटर का मेन सॉफ्टवेयर रहता है, जो बाकी सारे प्रोग्राम और सॉफ्टवेयर को चलाता है। जैसे कि आपने चलाया होगा एम एस ऑफिस, फ़ोटोशॉप, और जो मैं आपको अभी पीपीटी दिखा रहा हूँ ये भी हमने एम एस ऑफिस में पावर पॉइंट पर चलाई है, ये भी ऑपरेटिंग ऑपरेटिंग सिस्टम की सहायता से ही चल रही है। आमतौर पर ऑपरेटिंग सिस्टम जो रहता है वो कीबोर्ड और माउस और माइक्रोफोन इन्हीं चीज़ों से इनपुट लेता है।
और उसे स्क्रीन पर हमें डिस्प्ले करने के लिए हार्डवेयर के साथ वो कोऑर्डिनेट करता है। और थोड़ा आसान लैंग्वेज में कहें तो यूज़र की बात कंप्यूटर को समझाता है और कंप्यूटर की बात हमको ये समझाता है। अब इसके अलावा ऑपरेटिंग सिस्टम में क्या रहता है, हमें जी यू आई उपलब्ध होता है। इसका फुल फॉर्म होता है हमारा ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस, ठीक है। और इसी की सहायता से हमें बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं कंप्यूटर में, जैसे कि बटन्स के रूप में दिखाई देते हैं, आइकॉन दिखाई देते हैं, बार दिखाई देते हैं और साइड में मेन्यू वगैरह जो भी आपको सब दिखाई देती है वो जी यू आई की सहायता से ही हमें ऑपरेटिंग सिस्टम में दिखाई देती है। अब आगे हम देख लेते हैं पहले ऑपरेटिंग सिस्टम के कितने प्रकार होते हैं। तो चलिए पहले ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रकार हम देख लेते हैं। तो अब हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम। तो ऑपरेटिंग सिस्टम रहता है वो अपने सात प्रकार का रहता है मिनिमम। तो पहला हो जाता है हमारा बैच ऑपरेटिंग सिस्टम, और फिर अगला हो जाता है हमारा टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम। इसमें थोड़ी टाइम शेयरिंग में सिस्टम की स्पेलिंग थोड़ी मिस्टेक हो गई है तो थोड़ा ध्यान रखिएगा। फिर तीसरा हो जाता है हमारा डिस्ट्रीब्यूट ऑपरेटिंग सिस्टम। फिर चौथा हो जाता है हमारा नेटवर्क ऑपरेटिंग सिस्टम। फिर पांचवा हो जाता है हमारा रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम, और छठा हो जाता है हमारा मल्टी प्रोग्रामिंग ऑपरेटिंग सिस्टम, और सातवां हो जाता है दोस्तों हमारा सर्वर ऑपरेटिंग सिस्टम। तो इसके टाइप्स वगैरह इतने प्रकार के होते हैं। अब इनकी डिटेलिंग हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे। तो हम इस वीडियो में और एक काम करते हैं कि एडवांटेज और डिसएडवांटेज आपको मैं समझा देता हूँ कि क्या होता है ऑपरेटिंग सिस्टम के, और कोई आपको दिक्कत लगे वीडियो में या कोई आपका क्वेश्चन रहे तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कर दें। तो पहले हम बात कर लेते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम के लाभ की। तो जो ऑपरेटिंग सिस्टम रहता है उसके द्वारा हम डाटा को बहुत से यूज़र के साथ शेयर कर सकते हैं, और ऑपरेटिंग सिस्टम को हम आसानी से अपडेट भी कर सकते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम को आसानी से यूज़ किया जा सकता है, नए यूज़र को कंप्यूटर को आसानी से चला सकता है। ऑपरेटिंग सिस्टम के द्वारा न कोई भी नया यूज़र रहेगा तो कंप्यूटर को बहुत आसानी से चला सकता है। अब अगर ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं रहेगा तो उसे कमांड लिखना पड़ेगी, उसको कमांड का नॉलेज होना भी फिर ज़रूरी होता है, इसलिए ऑपरेटिंग सिस्टम के ये लाभ है। अब ऑपरेटिंग सिस्टम के नुकसान बता देता हूँ मैं आपको। तो ऑपरेटिंग सिस्टम कभी भी किसी हार्डवेयर को सपोर्ट नहीं करता है।
और opreting system से M S C M S C O S में वायरस का खतरा अधिक हो जा, रहता है और विंडो की तुलना में लिनक्स को चलाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो आप opreting system देखेंगे तो उसमें क्या है, सीधा सब हो जाता है और आप लिनक्स चलाते हो तो उसमें पूरा कमांड बेस्ड रहता है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। तो आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा।